और मैं एक पाइलेट हूँ मैं पिछले 6 सालों से एक पाइलेट हूँ अगर आप भी पाइलेट बनना चाहती है तो मैं आपको बता सकती हैं पाइलेट बनने के स्टेप्स अब 12th class के बाद ही pilot बनने के लिए eligible हैं, आपको बस 12th में science stream लेनी होगी और physics और maths में आपको सिर्फ 50% marks लाने होगे pilot course research करने से पहले आप पहले देखेंगे कि आप medically fit हैं की नहीं पहले आप class 2 medical के लिए apply करेंगे, ये कैसे होगा, online जाके DGCA website है DGCA है Directorate General of Civil Aviation, ये Ministry of Civil Aviation के अंडर आता है जो सारी airlines है, उनके जो सारे rules, regulations अब follow होते हैं, वो सारे Ministry of Civil Aviation ही बताते हैं वहाँ पर आप doctor के नाम देखेंगे क्योंकि सारे doctor aviation medical specialist नहीं होते तो class 2 doctor specially आप उनके पास जाएंगे, दो दिन का ये process होगा, वो आपकी medical fitness चेक करेंगे, एक महिने तब का आपका medical assessment आपको वापस आएगा, जिसमें clearly रिखा होगा कि आप medically fit हैं ये हुआ class 2 medical, इसके बाद आपको class 1 medical करना होगा, जो finally बताएगा कि आप pilot के लिए eligible fully हैं की नहीं Class 1 medical आने के बाद दो तरीके, या तो आप सीधा flying school join कीजिए, जो आपको exam भी कराएंगे, flying भी कराएंगे या आप flying पहले करना चाहते हैं, या आप exams पहले करना चाहते हैं, अगर आप exams पहले देना चाहते हैं, वो आपको flying school जाने की ज़रत भी नहीं होगी अलग से institute join करते हैं, दिल्ली में, दौरका में काफी सारे ऐसे institute हैं, जो आपको tuition type classes देते हैं एक्जाम शुरू करने से पहले आपको एक number चाहिए होगा, जिसको कहते हैं computer number, ओडान नाम की website है, उस पे आपको अपने आपको register करना होगा computer number आने के बाद आपने आपको तयार करना होगा exams के लिए, CPL कहते हैं इस course को commercial pilot license course and finally इस course में आपको सारे exam भी clear करने और 200 घंटे की flying भी चाहिए, exams आप clear कर सकते हैं पहले लेकिन इनकी expiry date है, तो ऐसा ना हो कि आप पहले exam clear कर ले, दो साल बात फिर आप सोचे कि अब मैं flying शुरू करती हूँ, क्योंकि exams आपके expire हो जाएंगे, आपको फिर से देने पड़े तो जो generally airlines भी suggest करती हैं और जो मैं भी suggest करूँगी, कि आप दोनों साथ-साथ करिये, आप ऐसा flying institute join कीजिए, जो आपको exams कराते हैं, जो आपको ground classes भी देते हैं exams में हमारे जो courses होंगे, वो होंगे metrology, जो weather के बारे में हमें समझाया जाता है, क्योंकि pilot के लिए वो सबसे जादा ज़रूरी है, हमें बताया जाएगा navigation के बारे में, कि हमें एक जगा से दूसरी जगा कैसे पहुंचना है, तीसरा जो हमारा होगा, वो aircraft specific होगा, technical पढ़ा है, ये सब पढ़ने के बाद हम आएंगे air regulation पे, air regulation मतलब हवा के rules, जैसे traffic rules होते हैं सड़क पे, वैसे हवा में भी rules होते हैं, हम अपनी मर्जी से कहीं पे भी नहीं जा सकते, तो air regulation हर country के अलग होते हैं, इंडिया में काफी सारे ऐसे इंस्टिट्यूट्स हैं, government भी हैं, private जिनका rate per hour के हिसाब से अलग होता है, अगर आप एक proper CPL course लेना चाहते हैं, उसमें आपकी accommodation, उसमें आपका ground school, flying guard, सब कुछ included होता है, खर्चा अगर आप government institute से करते हैं, और private से करते हैं, approximately 35 lakh से ये costing शुरू होती है, it can go up till 1 crore depending on आप किस institute को join करते हैं, क्या-क्या facilities avail करते है और क्या-क्या convenience avail करना चाहते हैं, जोब apply करने के लिए procedure है, उसमें भी सिरफ interview नहीं होता, जा आप cadet program से कित्रू जाएं, या आप course करने के बाद फिर job के लिए apply करें, जो interview process होगा, that is not just an interview, उसमें आपका hand-eye coordination भी किया जाएगा, तो hand-eye coordination बेटर करने के लिए video games खेलना ब आपका round होता है, first round उसमें तो written exam होगा, जिसमें आपके 12th के लिए physics and maths के उपर questions पूछे जाएंगे, second round जो होगा ये clear करने के बाद वो होगा video game type test, उसके बाद आपका problem solving technique देखी जाती है, analyze की जाती है, कि अगर आपको काफी सारी multitasking दी जाए, तो आप उस चीज को कैसे handle क करते हैं, अब क्या चीज prioritize करते हैं, ये सारी चीजों पर आपको वो analyze करके आपका assessment करते हैं, जिसके बाद आप तीसरे stage में पहुंचते हैं, जो होता है personal interview, जिसमें वो आपसे face to face सवाल पूछते हैं, job के लिए कुछ airlines पहले से ही, cadet program के ऐसे कुछ program आपको suggest करती हैं, जिन से आपकी job पहले से ही assured होती है, इसको कहते है LOI, letter of intent, कि अगर आपने अपना दिया हुआ ये course एक particular time frame में खतम किया, और successfully सारे checks आपने complete करे, तो वो airline आपको job देगी, अगर आपको इस दौरान इस method से नहीं जाना है, तो दूसरा तरीका है, जैसे हम normally jobs के लिए apply करते हैं, ह ये हम online भी पता कर सकते हैं, newspaper में भी add आती है, और ये normal तरीका होता है, जिसमें interview, group discussion, ये सारा कुछ आपके documentation चेक करते हैं, उसी के बाद आपको contract offer किया जाता है challenges के अगर हम बात करें कि pilot को डर नहीं लगता, सबको डर लगता होगा, बट pilot की जो training है, वो सी डर को काबू में रखने के लिए की जाती है हमारी जो training होती है, वो simulator based भी काफी सारी होती है, जिसमें हमको हर तरीके की emergency handle करनी सिखाई जाती है और उस simulator में आप काफी सारे घंटे बिताते हैं, जिसमें instructor आपको समझाते हैं, सारे normal procedure और सारे abnormal procedure तो जब passengers on board होते हैं, हम emergencies practice नहीं करते हैं, बट हम simulators में सारी emergencies practice करते हैं जिस तिन actual emergency हो in the aircraft, हमें पता हो exactly क्या step follow करने हैं, और कैसे सब कुछ सही सलामत सही नीचे पहुंचना है तो अगर आप भी pilot बनना चाहती हैं, तो मैंने आपको बताए, pilot बनने के steps, तो चलिए, उड़ाइए मेर साथ